नमस्कार दोस्तों, इंडियन रेल मुसाफिर चैनल में आपका स्वागत है आज की जो ट्रेन जनकारी है वो है सूरत के उधना जंक्षन से दानापूर पटना तक चलने वाली उतना दानापूर सूपरफास स्पेशल ट्रेन जो की बाई विकली ट्रेन है चैनल को सब्सक्राइब जरू करें और बेल आइकन जरूर दुबाएं ताकि आपको लेटेस वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे आज की जो ट्रेन जनकारी है वो है उधना दानापूर सूपरफास्ट विशेश ट्रेन ये जो ट्रेन है उधना जनक्षन सूरत से हर मंगलवार और शनिवार को दानापूर जनक्षन बिहार के लिए रवाना होती है इसका ट्रेन नमबर है 0963 ये जो ट्रेन है उधना दानापूर सुपरफास्ट एक्सप्रेस स्पैशल ट्रेन जो है 27 गंटे 15 मिनिट में उधना जंक्षन से दानापूर जंक्षन की दूरी जो है कवर करती है इसके तक्रीवन 18 स्टेशन से अर 1593 किलोमेटर का डिसेन कवर करती है एवरेश की जो है इस रूट पे वो है 58 किलोमेटर पर आवर और इसमें लेची कोच जो हैं इसमेंLOHP के कोच जो है । इसमें आई सीथ के कोच जो हैं दिये नहीं बात करें इसके रूट मैप के बारे में तो अभी आपके सामने रूट मैप है इसका ये गुजरात के सूरत के उधना जंक्शन से रवाना होती है और बाद में ये महराष्ट में जलगाओं बूसावल होते हुए खांडवा मध्या परदेश में पहुंचती है जबलपूर के पर्यागराज वारण सी होते हुए ये वारण बहार के दानापूर जंक्शन में जाकर इपनी यात्रा समप् करती है अगर टिकट किराय के बारे मात करें तो मैं घfalls अभी आपको डिकट किराय बदाऊंगा वह उत्ना से दाना पूर Contra कहोँगा बाकी आप अपоны रेटेट और सही किराज हो है रेलवे की वेबसाइट या टिकट कॉंट रपे जाकर जुरूर कंफर्म करें वहां से आपको सही किराज हो है कंफर्म हो जाएगा यह जो ट्रेन है उदना दानापुर स्पैशल ट्रेन इसमें सेकंड एसी थर्ड इसी स्वेपर क्लास और जनरल रुपे हैं अगर बात करें इसके टिकट किराय के बारे में तो सेकंड एसी का जो उदना से दानापुर तक का जो टोटल किराय है वो है 2545 रुपए जिसमें 2325 रुपए तो बेस वेर है उदना से दानापुर तक का वो है 1770 रुपए जिसमें 1590 रुपए तो बेस वेर है रिजर्विशन चार्ज 40 रुपए है सुपर फास चार्ज 45 रुपए है और जी अश्टी चार्ज जो है वो 85 रुपए है ये टोटल किराय जो बनता है वो है 1770 रुपए जो की उदना से दानापुर तक का वता रहा हूँ बाकी इसमें स्लिपर क्लास के कोच भी है स्लिपर क्लास के तकरीवन इसमें 10 कोच इस हैं जिसका उदना से दानापुर्तक का जो टोटल किराया है वो है 675 रुपए जिसमें 624 रुपए तो बेज़ फिर है, रिजरुविशन चार्ज 20 रुपए है, सुपर फास चार्ज 30 रुपए है और टोटल किराया जो बनता है वो है 675 रुपए इसमें कोई GST चार्ज नहीं जुड़ा जाता तो यह अपडेटेड और सही किराया है, फिर भी आप रेलवी की वेबसाट यह टिक्कट कॉर्टर पर जाके जरूर कंफर्म करें, बाकि इसमें तक्रीवन पांच कोचिस जो हैं, वो जनरल अंडर्जर डिप में हैं, जनरल जो बनता है, वो है 410 रुपेज, यह अपडेटेड आट सही किराया है, फिर भी आप रेलवी की वेबसाट या टिक्कट कॉर्टर पर जाके जरूर कंफर्म करें, वहां से आपको सही किरा जो है, कंफर्म हो जाएगा, तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को आगे बढ़ाते पर यह ट्रेन जो है, तीन नंबर प्लाटफॉर्म से रवाना होती है, और इसके तकरीबन जो है, 18 स्टेशन है, 27 गेंटे 15 मिनट में अपनी जर्नी जो है, कवर करती है, और 1594 किलोमेटर का डिस जो है, एवरे स्पीड जो है, इस रूट पे वो है 58 किलोमेटर पर आवर, ज इसका यहां पर 5 मिनट का स्टॉप है, दो नंबर प्लाटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है, रुपती है, और 157 किलोमेटर के करीब जो है, यात्रा अपनी कवर कर चुकी होती है, नंदूर बार रेल्वे स्टेशन का स्टेशन कोड है, इसके बाद यह ट्रेन जो है, उतना इसका यहां पर 3 मिनट का स्टॉप है, चार नंबर प्लाटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है, और 306 किलोमेटर की दूरी जो है, यहां तक कवर कर चुकी होती है, इसका स्टेशन कोड है JL, जलगाओं का स्टेशन कोड है JL, इसके बाद यह ट्रेन जो है, महराश्ट के इस ट जंचन महराश्ट में ट्रेन जो है, दोपहर के 1 बच के 40 मिनट पे पहुंचती है, और 1 बच के 45 मिनट पे वह सिर्वान हो जाती है, इसका यहां पर 5 मिनट का स्टॉप है, 5 नंबर प्लाटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है, रुकती है, और 330 किलोमेटर के एक यात्रा अपनी कवर कर चुकी होती है, और इसका स्टेशन कोड है, BSL, यहां पर ट्रेन जो है, इसके बाद यह ट्रेन जो है, महराश्ट से मध्यपरदेश में इंटर करती है, मध्यपरदेश के पहले स्टेशन खांडवा जंचन में ट्रेन जो है, दोपहर के 3 बच के 52 मिनट पे पहुंच चुके होती है, इसका स्टेशन कोड है KNW, खांडवा जंक्षन के बाद यह ट्रेंज हो एटार सी जंक्षन मध्यपर्देश में शाम के छे बच के 15 बाद मिनट पर पहुंचती है, चे बच के 25 मिनट पर वहां से रवान हो जाती है, इसका यहां पर 10 मिनट का स्टॉप है, पा साथ बचके 20 मिनट पे वहां से रभाना हो जाती है इसका यहां पर दो मिनट का स्टॉप है एक नंबर प्लैटफॉर्म पे आके रुखती है उतना से पिपरिया की जो दूरी है साथ सो पांच किलो मेटर के करीब जो है ये ट्रेन कवर कर चुकी होती है इसके बाद उतना दान जो है कटनी जंक्षन मद्य परदेश में रात के 11 बच के 30 मिनट पे पहुंचती है और 11 बच के 35 मिनट पे मौसर वाना हो जाती है इसका यहां पर 5 मिनट का स्टॉप है 970 किलो मेटर के करीब जो है यातरा अपनी कवर कर चुकी होती है और इसका स्टेशन कोड़ा के टीए कटनी जंक्षन के बाद ये ट्रेन जो है मद्य परदेश के आखरी स्टेशन पे पहुंचती है जो की है मानिकपुर जंक्षन से पहले सतना जंक्षन में पहुंचती है सतना जंक्षन मद्य परदेश में ये रात के 12 बच के 50 मिनट पे पहुंचती है और बारा बच के पचपन मिनट पे वहां सिरवाना हो जाती है, इसका यहां पर पांच मिनट का स्टॉप है, एक हजार किलो मिनटर के करीब यात्रा अपनी कवर कर चुकी होती है, और इसके बाद यह ट्रेन जो है, मद्य परदेश से उत्तर परदेश में टर करती है, उत्तर दानापूर सुपरफास स्पेशल ट्रेन जो है, मानिकपूर जंक्शन में पहुंचती है रात के दो बच के 20 मिनट पे और दो बच के 22 मिनट पे वहां सिरवाना हो जाती है, इसका यहां पर दो मिनट का स्टॉप है, दो नंबर प्लैटफॉम पे आके ट्रेन जो है, और ग् जो है, इंजन रिवर्स होता है, और 1248 किलो मेटर के एक रीब जो है, यात्रा अपनी कवर कर चुकी होती है, ग्यानपूर रोड में ट्रेन जो है, सुबा 5 बच के 40 मिनट पे पहुंचती है, और 5 बच के 42 मिनट पे वहां सिरवाना हो जाती है, इसका यहां पर 2 मिनट का स्टॉप है, 1373 किलो मेटर के एक रीब जो है, यात्रा अपनी कवर कर चुकी होती है, और इसका स्टेशन कोड है, बी एस्टी, यहां पर निरांचल सुपरफास एक्सप्रस स्पेशल ट्रेन के साथ इसकी क्रॉसिंग होती है, इसके बाद उत्रपरदेश के आखरी स्टेश स्टॉप है, 1485 किलो मेटर के एक रीब जो है, यात्रा अपनी कवर कर चुकी होती है, यहां पर ट्रेन जो है, हिंगिरी स्पेशल ट्रेन के स्टॉप है, इसके बाद उतना सूरस से दानापूर के चलने बारी होती है, उतना सूरस से यहां तक जो दूरी है, 1595 किलो मेटर के करीब जो है, यह ट्रेन कवर कर चुकी होती है, यह जो ट्रेन है, 27 गेंटे 15 मिनट में सूरस से उतना जंक्शन के दूरी जो है, कवर करती है, इसके तकरीबन 18 स्टेशन से, और हर मंगल बार और शनी बार को यह ट्रेन जो है, उतना से दानापूर के लिए चलती है, दोस्तों इसी के साथ इस वीडियो को समाप्त करते हैं, आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आयो, तो कमेंट करके बताएं कि आपको यह वीडियो कैसी लगी, अगर आप चाहते हैं कि आपकी कोई फेवरेट ट्रेन पर मैं वीडियो बनाओ, तो भी कमेंट करके जरू को बताएं दोस्तों बनाने की पूरी कोश्च करूंगा और चैनल को सब्सक्राइब जुरू करें चैनल को सब्सक्राइब करें पहले और बात में बैल आइकन दबाना मत भूलें ताकि आपको लेटस्ट वीडियो की नोडिफिकेशन मिलती रहे धन्यवाद दोस्तों इस